Assalamu alaikum everyone. So in this video we are going to start a chapter uh, communication in health education. ठीक है, अब health education की कम्युनिकेशन को स्टार्ट करने से पहले हमें सबसे पहले कम्युनिकेशन की डेफिनेशन का पता होना चाहिए। ठीक है, कम्युनिकेशन किस कहते कैसे हैं। ठीक है, कम्युनिकेशन जो है ना ये काउंटलेस वेज हैं जो ह्यूमन, जिसके ज़रिए ह्यूमन जो है एक दूसरे के साथ इन टच में रहते हैं। ठीक है, काउंटलेस वेज हो सकते हैं जो हम लोग आगे डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, अच्छा, अब कम्युनिकेशन जो होती है ना वो हमारे पास इसके डिफरेंट कंपोनेंट्स होते हैं। ठीक है, जैसे हमारे पास आम, आम, जैसे अब मैं आपको बताता हूँ पांच कंपोनेंट होते हैं। ठीक है, एक सेंडर होता है, एक रिसीवर होता है, एक मैसेज होती है, एक हमारे पास जो है कम्युनिकेशन चैनल होते हैं और एक फीडबैक सिस्टम होता है। ठीक है, ये हमने लिखे हुए हैं। ठीक है, अच्छा, सबसे पहले मैं आता हूँ सेंडर पे। ठीक है, अब सेंडर क्या होता है कि सेंडर वो बंदा होता है जो ओरिजिनेट करता है मैसेज को। ठीक है, वो बंदा जो मैसेज को बनाता है वो होता है सेंडर। ठीक है, अब जो सेंडर होता है ना उसको अपने ऑब्जेक्टिव्स का पता होना चाहिए। ठीक है, अपने ऑब्जेक्टिव्स को उसको पहले से पता होना चाहिए, उसको लोगों के इंटरेस्ट के बारे में भी पता होना चाहिए। ठीक है, कि लोगों का किस चीज़ में इंटरेस्ट है उसके बेसिस पे वो अपना मैसेज बनाए। ठीक है, अब उसका मैसेज जो है उसको अपने मैसेज के बारे में भी पता होना चाहिए, उसको इस चीज़ के बारे में भी पता होना चाहिए कि वो कौन सा चैनल ऑफ कम्युनिकेशन यूज़ करेगा। ठीक है, एंड एंड में उसको जो है वो अपनी एबिलिटीज़ और लिमिटेशन के बारे में पता होना चाहिए। दोबारा बता देता हूँ, जो सेंडर है उसको अपने सेंडर जो है उसको ऑब्जेक्टिव्स का पता होना चाहिए, उसको लोगों के इंटरेस्ट के बारे में पता होना चाहिए, उसको जो है अपने मैसेज के बारे में पता होना चाहिए, उसके अपने चैनल के बारे में पता होना चाहिए, अपनी लिमिटेशंस और अपनी एबिलिटीज़ के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, now we come to the receiver. ठीक है, अब रिसीवर्स जो होते हैं ना इस is actually a person जो हमारे पास इंफॉर्मेशन जो है वो रिसीव करता है। ठीक है, अब रिसीवर हमारे पास दो टाइप्स के हो सकते हैं, इसमें दो टाइप ऑफ ऑडियंस होती है, एक हमारे पास कंट्रोल ऑडियंस होती है और एक हमारे पास फ्री ऑडियंस होती है। कंट्रोल ऑडियंस वो होती है, वो ग्रुप ऑफ ऑडियंस जिनका सेम इंटरेस्ट होता है। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं अगर बात करता हूँ कि वो लोग जो इस वीडियो को देख रहे हैं, ठीक है, तो ऑब्वियसली उनका कोई इंटरेस्ट है, वो मेडिकल स्टूडेंट्स हैं, उनका इंटरेस्ट है कि वो इस टॉपिक के बारे में जानना चाहते हैं। ठीक है, लेकिन अगर कोई ऐसा नॉन मेडिकोज बंदा होगा, वो ऐसे स्क्रॉल अप कर रहा होगा और उसके सामने मेरी वीडियो आ जाती है और उसको टाइटल पसंद आता है, तो वो क्यूरियोसिटी की बेस पे वीडियो को स्टार्ट करता है और देखता है। ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया फ्री ऑडियंस। ठीक है, अच्छा, फिर आते हैं मैसेज पे। ठीक है, मैसेज जो होता है ना हमारे पास वो इंफॉर्मेशन होती है जो सेंडर जो होता है वो ओरिजिनेट करता है। अब मैसेज जो है ना वो क्लियर होना चाहिए, मीनिंगफुल होना चाहिए, according to the interest of the community people होना चाहिए।
अच्छा, हम मैसेज की बात कर रहे थे, तो मैसेज जो है वो एक तो क्लियर होना चाहिए, मीनिंगफुल होना चाहिए, according to the interest of the people होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा सोशल और जो कम्युनिटी जो uh, वो है अप्रोप्रिएट, उनके लिए अप्रोप्रिएट होना चाहिए, सोशली और कल्चरली अप्रोप्रिएट होना चाहिए, ठीक है, और अकॉर्डिंग टू द नीड होना चाहिए, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं हम चैनल्स पे, ठीक है। चैनल्स में हमारे पास वो चीज़ होती है जिसके ज़रिए हम मैसेज भेजते हैं, ठीक है, तो उसको हम चैनल कहते हैं। अब हमारे पास तीन मीडियाज़ होते हैं इसमें, ठीक है। सबसे पहले हमारे पास होता है इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन, ठीक है। इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन जो होती है ना, फेस टू फेस कम्युनिकेशन को आप इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन कहते हो, ठीक है। फॉर एग्जांपल, और इसका ज़्यादा इन्फ्लुएंस होता है। फॉर एग्जांपल अगर मैं फेस टू फेस किसी को कोई इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ या मैं उसको कुछ समझा रहा हूँ तो ऑब्वियसली उसका ज़्यादा इन्फ्लुएंस होगा रादर देन कि मैं टीवी के ज़रिए या इंटरनेट के ज़रिए किसी को कोई चीज़ इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास आता है मास मीडिया, ठीक है। अब जो मास मीडिया होता है ना, वो उसमें बेसिकली हमारे पास टीवी आ जाता है, रेडियो आ जाता है, इसके अलावा इंटरनेट आ जाते हैं और हमारे पास न्यूज़पेपर वगैरह आ जाता है, ठीक है। और ये शॉर्ट टाइम में लार्ज पॉपुलेशन को कवर करता है। फिर इसके बाद हमारे पास आता है folk media. Folk media basically ना डिफरेंट हमारे पास गाने, ड्रामास और जो है वो डांसेस के ज़रिए कोई मैसेज कन्वे कर रहे होते हैं फोक मीडिया में, ठीक है। अच्छा जी, फिर इसके बाद हमारे पास आता है फीडबैक। अब फीडबैक जो होता है ना, ये बेसिकली फीडबैक बेसिकली ऑडियंस जो है वो फीडबैक देती है कि उनको मैसेज जो है वो पसंद आया या नहीं पसंद आया, या उनका कोई अपना ओपिनियन है इस बारे में, तो वो फीडबैक में आ जाता है, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास एक है सेनॉन वेवर कम्युनिकेशन मॉडल, ठीक है। सेनॉन वेवर कम्युनिकेशन मॉडल, इसमें होता क्या है कि हमारे पास सेंडर होता है जो मैसेज सेंड करता है via a communication channel to the receiver. Receiver जो है उसको रिसीव करता है। जब सेंडर सेंड करता है तो वो कोडिफाइड फॉर्म में होता है, लेकिन जब रिसीवर उसको रिसीव करता है तो उसको डी कोडिफाइड फॉर्म में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है। और इसमें हमारे पास वो भी होता है, फीडबैक भी होता है, ठीक है। अच्छा जी, अब हम लोग आते हैं टाइप्स ऑफ कम्युनिकेशन पे, ठीक है। कम्युनिकेशंस की हमारे पास डिफरेंट टाइप्स होती हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है one way communication. One way communication को हम डायडेटिक कम्युनिकेशन भी कहते हैं, जिसमें जैसे फॉर एग्जांपल हमारा जो लेक्चर होता है लेक्चर हॉल में, ठीक है, तो उसमें टीचर आता है, अपना लेक्चर दे के चला जाता है, अपनी इंफॉर्मेशन हम पे इम्पोज करके चला जाता है, ठीक है, और इसमें फीडबैक नहीं होता। और दूसरा ये कि ऑडियंस जो होती है, जो स्टूडेंट्स बैठे होते हैं, उनकी भी पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा कम होती है, ठीक है। और इसका जो वन वे कम्युनिकेशन, इसका इन्फ्लुएंस भी बहुत कम होता है। जबकि अगर हम टू वे कम्युनिकेशन, जिसको हम सोक्रेटिक कम्युनिकेशन कहते हैं। वो बेसिकली हमारे पास दोनों ऑडियंस और जो कन्वे कर रहा होता है मैसेज सेंडर, दोनों का आप दोनों का जो है कम्युनिकेशन होती है आपस में, ठीक है। जो ऑडियंस होती है वो अपना पार्टिसिपेशन भी शो करती है, अपना फीडबैक भी देती है और इसका इन्फ्लुएंस भी ज़्यादा होता है, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग आते हैं वर्बल कम्युनिकेशन। वर्बल कम्युनिकेशन में बेसिकली हमारे पास एक तो डायरेक्ट वर्बल होता है जिसमें बंदा बोल के कोई अपनी इंफॉर्मेशन देता है और सिंपल वर्ड्स में बोलता है, और इनडायरेक्ट वर्बल में ये होता है कि अपनी इंफॉर्मेशन कोडिफाइड फॉर्म में बोलता है, ठीक है, हिडन इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है। फिर इसके बाद हम लोग आते हैं non verbal information. Non verbal information basically by gesture या बाय पोस्चर या बाय एक्सप्रेशन या बाय साइलेंस जो हम लोग कम्युनिकेशन करते हैं वो इन वर्बल कम्युनिकेशन है, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास आते हैं हम लोग फॉर्मल एंड इनफॉर्मल। फॉर्मल में हमारे पास जैसे कि अगर हमारे कॉलेज के एडमिनिस्ट्रेशन से कोई इंफॉर्मेशन या कोई लेटर हमारे पास आता है तो फॉर्मली आता है, लेकिन जब अगर मैं किसी दोस्त से अपने कोई बात कर रहा हूँ तो मैं इनफॉर्मल बात करूँगा, ठीक है, बाउंड्रीज उसमें नहीं होती, ठीक है। फिर इसके बाद आता है विजुअल कम्युनिकेशन, जो आप अप चार्ट्स के ज़रिए या हम ग्राफ्स के ज़रिए या मैप्स के ज़रिए जो हम कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। और एंड में हमारे पास tele communication and internet communication आ जाता है, ठीक है। अच्छा, अब हम लोग आते हैं, I hope that's visible, wait, हाँ, now we come to method in health education, ठीक है। हेल्थ कम्युनिकेशन या health education का जो मेथड होता है ना, तो हम कम्युनिकेशन के तीन तरीके होते हैं। एक हमारे पास होता है इंडिविजुअल अप्रोच। इंडिविजुअल अप्रोच जो होती है ना, वन टू वन जो कन्वर्सेशंस होती है ना, उसको आप इंडिविजुअल का अप्रोच कहते हो। फॉर एग्जांपल, एक पेशेंट डॉक्टर के पास जाता है तो वो वन टू वन उसकी कम्युनिकेशन होती है डॉक्टर के साथ, ठीक है। तो ऑब्वियसली इसका इन्फ्लुएंस भी ज़्यादा होता है, ठीक है, सही है। फिर इसके बाद हमारे पास आता है ग्रुप अप्रोच, ठीक है। ग्रुप अप्रोच में ऑब्वियसली एक टाइम में, छोटे टाइम में आप ज़्यादातर ज़्यादा लोगों को अपना मैसेज कन्वे कर सकते हो, ठीक है। जैसे स्कूल में बच्चों को पढ़ाया जाता है, ठीक है, या इंडस्ट्रियल वर्कर को किसी चीज़ के बारे में आगाही दी जाती है, ठीक है, या what ever, it's just depend कि क्या हो रहा है। मैं आपको अभी इसकी टाइप्स बता दूंगा, इसलिए समझ आ जाएगी। सबसे पहले हमारे पास आते हैं chalk and walk. Chalk and walk is basically हम बोर्ड पर टीचर आता है क्लास में, वो बोर्ड पे जो है वो स्टूडेंट्स को पढ़ा रहा होता है, लाइक बोर्ड पे डिफरेंट लिखता है, ड्राइंग्स बनाता है, ग्राफ्स बनाता है और स्टूडेंट्स को समझाने की कोशिश करता है, तो इसको हम चॉक एंड वॉक मेथड कहते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद आते हैं डिमॉन्स्ट्रेशन, ठीक है। डिमॉन्स्ट्रेशन में बेसिकली हम डिमॉन्स्ट्रेट करके बताते हैं जो भी प्रोसीजर है, what ever the thing is उसको हम डिमॉन्स्ट्रेट करते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर हम अपने क्लिनिकल स्किल्स की लैब में जाते हैं तो डॉक्टर्स या टीचर्स जो होते हैं वो हमें परफॉर्म करके दिखाते हैं कि हमने फॉर एग्जांपल हमने एब्डोमेन की एग्जामिनेशन कैसे करनी है या हमने चेस्ट की एग्जामिनेशन कैसे करनी है। तो this is a demonstration technique, ठीक है। फिर इसके बाद हमारे पास आती है ग्रुप डिस्कशन। ग्रुप डिस्कशन में डिफरेंट पाँच छः लोग होते हैं, वो आपस में डिस्कस कर रहे होते हैं एंड अपनी जो नॉलेज होती है वो एक दूसरे से शेयर कर रहे होते हैं। इसके बाद हमारे पास आती है पैनल डिस्कशन। पैनल में इसी तरह चार पांच बंदे होते हैं, वो, वो जो है वो लार्ज पॉपुलेशन को, क्लास को जो है वो पढ़ा रहे होते हैं, ठीक है। फिर आते हैं symposium. Symposium is basically speech, या स्पीच के ज़रिए आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, या हम वर्कशॉप, जो हमारी वर्कशॉप्स होती हैं उसके ज़रिए आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हो, ठीक है, ये भी हो सकता है। और एक होता है रोल प्लेइंग, कि आप डिफरेंट ड्रामास के ज़रिए अपना मैसेज कन्वे करना चाह रहे हो, ठीक है। अब हम आते हैं मैस अप्रोच पे, ठीक है। अब जो मैस अप्रोच होता है ना, इसमें बेसिकली हमारे पास मल्टीमीडिया आ जाता है और हमारे पास सोशल मीडिया आ जाता है, जिसमें जिसके ज़रिए हम कम्युनिकेशन करते हैं, ठीक है। अब इसमें हमारे पास देखो टीवी है, रेडियो है, इंटरनेट है, न्यूज़पेपर है, प्रिंटेड मटेरियल है, सही है। इसके अलावा डायरेक्ट मेल्स हैं, फोक मीडिया आ गया, बिल बोर्ड आ गया, सारा कुछ आ गया, ठीक है। अच्छा जी, अब हम आते हैं बैरियर ऑफ कम्युनिकेशन पे, ठीक है। अब हमारे पास बैरियर्स की अगर हम बात करें ना, तो हमारे पास चार बैरियर्स होते हैं। एक हमारे पास है फिजियोलॉजिकल बैरियर, फॉर एग्जांपल मैं देख नहीं सकता या मैं सुन नहीं सकता, ठीक है, तो ये मेरा फिजियोलॉजिकली मेरे में कोई मसला है, बैरियर है, जिसके ज़रिए मैं कम्युनिकेट नहीं कर पा रहा प्रॉपरली, ठीक है। इसके बाद हमारे पास आता है साइकोलॉजिकल बैरियर, लाइक अगर मैं किसी दिन इमोशनली अपसेट होऊंगा तो उस दिन मैं प्रॉपरली कम्युनिकेट नहीं कर पाऊँगा दूसरे से, या तो मैं न्यूरोसिस का पेशेंट हूँ, किसी कोई शिज़ोफ्रेनिया है या कोई और पेशेंट हूँ, तो ऑब्वियसली मेरी कम्युनिकेशन ख़राब होगी, ठीक है। इसके अलावा अगर लेवल ऑफ इंटेलिजेंस भी कम्युनिकेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ठीक है। फिर हमारे पास हम आते हैं एनवायरनमेंट पे, ठीक है। अब एनवायरनमेंट जो होती है ना, ये बेसिकली हमारे पास जैसे अगर एनवायरनमेंट में शोर बहुत ज़्यादा हो या धुंधली हो, कंजेशन हो या कोई इनविजिबिलिटी हो, तो ऑब्वियसली कम्युनिकेशन में प्रॉब्लम होगी। फिर कल्चर पे आ जाते हैं, तो कल्चर में हमारे पास डिफरेंट वैल्यूज़ होती हैं, रिलीजियस वैल्यूज़ होती हैं, लैंग्वेज आ जाती है, या जो है वो एजुकेशन आ जाती है, तो ऑब्वियसली वो barrier, it plays a role of barrier, ठीक है। That's it. बाकी हम नेक्स्ट वीडियो में कंटिन्यू करते हैं।